आज के इस वीडियो में देखेंगे न्यू आधार कार्ड 2023 में डाउनलोड कैसे करें। आज के इस वीडियो में आपको चार टॉपिक बताने वाले हूँ आधार रिलेटेड। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, पहला तरीका यह होगा न्यू आधार कार्ड डाउनलोड कैसे करें 2023 में, अपडेट जो आधार कार्ड अपडेट होता है उसको डाउनलोड कैसे करें, फिर आधार कार्ड डाउनलोड सिर्फ आधार नंबर से कैसे करें। न्यू आधार जो होता है वो एनरोलमेंट नंबर से डाउनलोड होता है। एनरोलमेंट नंबर मतलब ये वाला स्लिप से, अगर आपके पास ये वाला स्लिप है तो इससे आप डाउनलोड कैसे करोगे, इसे एनरोलमेंट स्लिप बोला जाता है या रसीद बोल सकते हो। इस रसीद से आप नया आधार कार्ड डाउनलोड कैसे कर सकते हो। साथ में अगर आप अपडेट किए हो, सिर्फ आधार नंबर है आपके पास, तो आप सिर्फ आधार नंबर से कैसे डाउनलोड कर सकते हो अपना आधार कार्ड, और आपका आधार कार्ड का स्टेटस कैसे चेक कर सकते हो। बहुत लोग कमेंट किया था कि आधार कार्ड अप्लाई किए हैं तो अभी तक आया नहीं है, तो उसका स्टेटस कैसे चेक करें ऑनलाइन, तो स्टेटस भी चेक करके दिखाएंगे। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको जाना है आधार के ऑफिशियल वेबसाइट में जो गवर्नमेंट का है। देखिए चारों केस में, तीनों केस में जो भी यहाँ पर लिखा हुआ है उन सभी में आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है, तभी जाके आप ये काम कर सकते हो। ठीक है, सिर्फ आधार स्टेटस चेक करने वाला जो ऑप्शन है उसमें आधार आपके आधार में लिंक नहीं है मोबाइल नंबर, फिर भी आप स्टेटस चेक कर सकते हो। ये तीनों स्टेप में आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक होना जरूरी है। अगर आपको पता नहीं है कि आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है या नहीं है, तो वो भी बताएंगे इस वीडियो के अंदर कि आप वो कहाँ से चेक कर सकते हो। तो चलिए सबसे पहले यहाँ पर देखिए, इसके ऑफिशियल वेबसाइट में आना है। फिर यहाँ पर एक ऑप्शन मिल जाता है आपको। सबसे पहले हम डाउनलोड का ऑप्शन बताएंगे। ठीक है, ये सेम काम आप मोबाइल से भी कर सकते हो। आपके मोबाइल में इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, मतलब टेलीग्राम चैनल में, वहाँ ज्वाइन करके इस लिंक में क्लिक करके आ सकते हो। यहाँ पर देखिए डाउनलोड आधार, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अगर आपने नया आधार कार्ड अप्लाई किया था एकदम बिल्कुल फ्रेश, तो यहाँ पर देखो इस, इस तरह का आपको एक रसीद मिला होगा, चाहे बच्चे का बनाए हो या फिर अठारह साल क्रॉस हो गया उसके लिए बनाए हो, तो इस तरह का एक, इस प्रकार से एक रसीद मिलता है। उस रसीद से यहाँ पर जो नंबर रहता है ऊपर में, वो नंबर आपको डालना होगा, जिसे एनरोलमेंट नंबर बोला जाता है। साथ में उसका जो भी टाइम डेट होता है वो सब कुछ आपको डालना पड़ेगा। यहाँ पर टाइम डेट रहता है, यहाँ पर नंबर रहता है, फिर यहाँ पर टाइम डेट सेकंड वगैरह सब कुछ यहाँ पर रहता है, ये भी डाल देना है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो सबसे पहले आपको सिलेक्ट करना है एनरोलमेंट आईडी। अगर आप नया आधार कार्ड अप्लाई किए थे, मतलब नया आधार कार्ड डाउनलोड करना है एनरोलमेंट नंबर से, तो ये आपको सिलेक्ट करना है एनरोलमेंट आईडी, एनरोलमेंट नंबर डालना है और ये कैप्चा यहाँ पर डालना है। तो चलिए ये नंबर डाल देते हैं, फिर ये कैप्चा डाल देंगे, सेंड ओटीपी में क्लिक करेंगे। जब भी आप आधार कार्ड बनाने गए थे उस टाइम एक मोबाइल नंबर दिया था, उसी मोबाइल नंबर में ओटीपी जाएगा। ठीक है, यहाँ पर क्लियर हो गया। तो चलिए यहाँ पर हम नंबर डालेंगे, तो नंबर यहाँ पर देख लेना, जो एनरोलमेंट आईडी है वो कुछ अलग टाइप का यहाँ पर एंटर करना पड़ता है। तो चलिए हम बता देते हैं, पहले सबसे पहले इसका डाउनलोड कर लेते हैं, जिसने भी डाउनलोड करने के लिए दिया है। देखिए एनरोलमेंट आईडी चौदह डिजिट का होता है। ठीक है, उसके बाद जो हो जाता है उसका डेट और टाइम, किस दिन बनाया था और किस टाइम बनाया था वो भी रहता है एनरोलमेंट स्लिप में, तो वो भी आपको डालना है। तो डेट आपको उल्टा डालना है, ठीक है। उल्टा मतलब जैसे आपका एनरोलमेंट में लिखा है एक एक दो हज़ार दो या एक एक दो हज़ार दस, एक एक दो हज़ार बाईस, तो बाईस से शुरू करना है, ठीक है। मतलब पहले साल डालना है, फिर महीना डालना है, फिर दिन डालना है, ठीक है। ये उल्टा हो गया। अब टाइम जो है टाइम सही डालना है, जैसे टाइम वहाँ पर लिखा गया है सेम टू सेम वैसे ही टाइम आपको डालना है। टाइम डाल दिया। अब यहाँ पर ये कैप्चा डालना है, तो चलिए यहाँ पर ये कैप्चा भी डाल देते हैं। जैसे है सेम टू सेम वैसे डालना है। ये कैप्चा यहाँ पर जो दिख रहा है ये नंबर वो आपको डालना है। जैसे के छोटा में है वन है, ई बड़ा में है, सी बड़ा में है, एल है और छोटा आई है, सॉरी वाई है। अब सेंड ओटीपी में क्लिक करोगे तो आपका जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है उसमें ओटीपी चला जाएगा। थोड़ा सा यहाँ वेट करें, थोड़ा टाइम ले रहा है। यहाँ पर देखिए ये बता रहा है कि OTP successfully dispatch to your Aadhaar registered mobile number, मतलब इसने ओटीपी भेज दिया है आपका मोबाइल नंबर में। तो आप अपना मोबाइल नंबर डाल चेक कीजिए, वहाँ पर ओटीपी गया होगा, वो ओटीपी यहाँ पर डाल लीजिए। यहाँ पर देखिए एंटर ओटीपी लिखा है, यहाँ पर डालिए और वेरीफाई एंड डाउनलोड में क्लिक कीजिए। तो चलिए यहाँ पर हम मोबाइल चेक कर लेते हैं जिसने भी दिया है डाउनलोड करने के लिए। Double seven three seven four eight डाल दिए, वेरीफाई एंड डाउनलोड में क्लिक करोगे, ठीक है। जैसे ही वेरीफाई एंड डाउनलोड में क्लिक करोगे ये थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा कुछ इस प्रकार से, लगभग आपका दो से तीन सेकेंड। तो यहाँ पर देखो ये डाउनलोड हो चुका है। यहाँ पर देखो पीडीएफ डाउनलोड हुआ है, यहाँ पर लिख दिया congratulation your Aadhaar card has been successfully download. तब इसे आप डबल क्लिक करो या फिर ओपन फोल्डर में क्लिक करो, यहाँ पर आपका आधार कार्ड दिख गया, डबल क्लिक करो। अब यहाँ पर ये पासवर्ड पूछ रहा है, तो पासवर्ड कैसे होगा? पासवर्ड यहाँ पर आप देख सकते हो डिस्प्ले में, जैसे कि नाम, जैसे नाम है, जो भी नाम है जिसका आधार कार्ड आपने डाउनलोड किया, जो भी नाम है उसका फर्स्ट चार करेक्टर लेना है और कैपिटल में डालना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी इसका नाम है, जैसे एफ ए टी ई, ये चार करेक्टर हो गया इसका। अब इसका जन्म साल क्या है वो आपको डाल देना है यहाँ पर। तो जैसे इसका जन्म साल जो भी है वो डाल दिए, तो यहाँ पर सबमिट करोगे ये ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पर देख लो, यहाँ पर एग्जाम्पल दिया गया है पासवर्ड कैसे होगा। पासवर्ड कुछ इस प्रकार से होगा, जो भी नाम होगा, नाम होगा वो पहला करेक्टर चार को लीजिएगा, कैपिटल में डालिएगा, फिर जन्म साल डाल दीजिएगा, सबमिट में क्लिक कीजिएगा। सॉरी यहाँ पर कुछ तो गड़बड़ डाले हैं मैंने, देख लेते हैं नाम सही सही डाले कि नहीं। और इसका जन्म साल है, अब खुल जाना चाहिए। ये देखिए जन्म साल गलत डाले थे। यहाँ पर देखो इसका आधार कार्ड डाउनलोड हो चुका है, ब्लर दिख रहा होगा। अब इस आधार कार्ड को जिसका था उसको प्रिंट करके देख सकते हो, यहाँ पर खुद का था। अब चलिए हम आपको दिखाते हैं, अगर आपके पास आधार नंबर है, सिर्फ आपने अपडेट किया था, क्या बहुत बार ऐसा होता है कि अपडेट किया हुआ है आधार कार्ड, जन्म डेट सुधार किया है या एड्रेस सुधार किया है, कुछ भी सुधार किया है, तब उससे सिर्फ आधार नंबर से डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन उसका जन्म साल पता होना चाहिए और नाम करेक्ट पता होना चाहिए, तब तो आप पीडीएफ ओपन करोगे, क्योंकि पीडीएफ में पासवर्ड लगा हुआ रहता है। तो चलिए एक डाउनलोड करके दिखाते हैं सिर्फ आधार नंबर से। तो यहाँ पर आधार डाउनलोड जो भी है यहाँ पर क्लिक करोगे, आधार नंबर डालोगे बारह डिजिट का, और एनरोलमेंट आईडी जो होता है, एनरोलमेंट नंबर, वो चौदह डिजिट का होता है। चौदह डिजिट का एनरोलमेंट नंबर डालना होगा, जो भी डेट है वो भी डालना होगा, टाइम जो है वो भी डालना होगा, जैसे कि अभी अभी आपको हम डाउनलोड करके दिखाएं। अब चलिए यहाँ पर आधार नंबर डालेंगे। जिसका सुधार किए हो उसका सिर्फ आधार सिर्फ आधार नंबर से भी डाउनलोड हो सकता है, ठीक है, हो जाएगा अगर मोबाइल नंबर लिंक है तो। अब यहाँ पर देखो फिर से कैप्चा फिलअप करना है, जैसे इसका एक्स छोटा है, के बड़ा है, ई छोटा है, जी है बड़ा, क्यू है बड़ा, बड़ा हाथ में, और सी है छोटा हाथ में। अब यहाँ पर सेंड ओटीपी में क्लिक कीजिए। अब यहाँ पर फिर से ओटीपी जाएगा आपके मोबाइल नंबर में जो भी रजिस्टर्ड है। अब आपको यहाँ पर ये पता नहीं चल रहा है कि कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है, तो वो भी तरीका बताएंगे। वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबा होगा, लेकिन वीडियो लास्ट तक देखिएगा। यहाँ पर देखिए ये ओटीपी डाल दिया, वेरीफाई एंड डाउनलोड में क्लिक किए, ये भी डाउनलोड हो जाएगा। थोड़ा सा वेट करते हैं। यहाँ पर देखिए ये भी डाउनलोड हो गया, कॉन्ग्रेचुलेसन, डाउनलोड हो चुका है। डबल क्लिक करते हैं, ओपन कर लेते हैं, इसका पासवर्ड डाल के आधार कार्ड भी दिखा देते हैं। आप यहाँ पर क्या क्या बचा, नया वाला डाउनलोड करके दिखा दिए, अपडेट आधार कैसे डाउनलोड करना है वो भी दिखा दिए, Aadhaar card download with mobile number, sorry Aadhaar number, तो मतलब दोनों दोनों केस में, अपडेट वाला केस में आप आधार नंबर से डाउनलोड कर सकते हो और सिर्फ आधार नंबर से अभी हम आपको डाउनलोड कर दिए, मतलब तीनों ऑप्शन खत्म हो गया। अब स्टेटस चेक करके दिखाएंगे। तो चलिए यहाँ पर ये डबल क्लिक किए हैं, पासवर्ड डाल लेते हैं। पासवर्ड फिर से बता देते हैं, जो भी नाम है उसका फर्स्ट फोर करेक्टर और जन्म साल डालना है कैपिटल में, ठीक है। सबमिट में क्लिक करोगे, यहाँ पर देखो ये ओपन हो गया, आधार कार्ड डाउनलोड हो गया। अब चलिए हम दिखाते हैं आपको स्टेटस कैसे चेक करना है। मान लो नया नया आधार कार्ड के लिए आवेदन किया था, नया आधार कार्ड बनाया है, आपको एनरोलमेंट रसीद मिल चुका है या फिर आपने अपडेट किया था, एनरोलमेंट रसीद मिल चुका है, आपका आधार कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है बहुत दिन से, तो आप चेक कैसे करोगे स्टेटस। तो आधार कार्ड स्टेटस चेक करने के लिए आपको यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन दिया गया है, check Aadhaar PVC card order, ये ऑर्डर वाला है। यहाँ पर देखिए इसके बारे में अलग से वीडियो बनाया था, अगर आपके अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा तो ये देख लेना। पीवीसी कार्ड आप ऑर्डर दे सकते हो, बहुत ही बढ़िया कार्ड आता है वो वाला, आप पॉकेट में रख सकते हो। तो यहाँ पर देखो check enrolment and Aadhaar update, इसमें आप क्लिक करोगे। यहाँ पर चेक करने के लिए आपको एनरोलमेंट आईडी ही डालना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पर हम एनरोलमेंट आईडी फिर से डाल देते हैं आपको, फटाफट कैप्चा डालते हैं फिर से और सबमिट में क्लिक करेंगे और स्टेटस चेक करके दिखा देते हैं। तो यहाँ पर देख सकते हो मैंने एनरोलमेंट आईडी फिर से डाल दिया। यहाँ पर याद रखोगे जब भी आप एनरोलमेंट आईडी डालोगे, एनरोलमेंट नंबर, तो आपका जो भी साल होगा, मतलब डेट, महीना और साल, वो आपको उल्टा डालना है, पहले साल फिर महीना फिर डेट, और टाइम जो होगा टाइम सही डालना है, जैसे कि मैंने यहाँ डाला है। कैप्चा डाल दिए, सबमिट में क्लिक करेंगे, यहाँ पर ये बता देगा, यहाँ पर देखो स्टेटस बता दिया, request accept validation stage complete. तो यहाँ पर ये बता के रखा है कि आपका आधार नंबर जनरेट हो चुका है। अगर आपका किसी कारण जनरेट नहीं होता है तो क्या कारण है वो भी यहाँ पर बता देगा कि क्या कारण से आपका आधार नंबर नहीं बना है, ठीक है।
तो इस तरह से आप स्टेटस चेक कर सकते हो अपना अपना आधार कार्ड का। तो यहाँ पर आपको चारों स्टेप हमने बता दिया। आधार रिलेटेड कोई भी क्वेरी होगा तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अभी यहाँ पर बहुत लोग सोचते होंगे मेरा आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं था, तो कई तरीके से होए। अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है फिर भी डाउनलोड हो जाता है तो वो इलीगल तरीका है। अगर आप फिर भी डाउनलोड करना चाहते हो तो Telegram में ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पर एक लिंक दे देंगे, लेकिन पूरा रिस्क आपका होगा। जो भी सिर्फ हम जानकारी दे रहे हैं कि अगर आपके आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक नहीं है फिर भी डाउनलोड हो जाता है, लेकिन वो आप पर निर्भर करता है, आप करो या ना करो, लेकिन कुछ भी होता है उसका जिम्मेवारी हम नहीं होंगे। तो चलिए इस वीडियो में यही था, उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आया होगा, और पसंद आई तो वीडियो को लाइक करके जाओगे।